मैं अंजली पिछले कुछ दिनों से हमारे कंट्रि में क कृरोना वाइरस की केसिस के साथ ब्लیک फंगस की केसिस भी देखने को मिल रहे थे और अब आया है एक नया white fungus, coronavirus और black fungus ने पहले से ही मिलकर इंडिया में टांडव मचा रखा है और इनका साथ देने को आया है ये नया white fungus, कहते हैं नो तीन तीगरा काम बिगरा तो अब तो बच कर रहने की बात है, क्योंकि पताने ये तीनों मिलकर क्या तबाही मचाने वाले हैं हमारे देश में, तो आज का हमारा discussion का topic यही होने वाला है, हम बात करने वाले है कि black fungus क्या है, white fungus क्या है, fungal infection क्या होते हैं और इससे related बहुत सारी बात है, तो चलिए start कर दो, बात कर रहे हैं fungus के बारे में, तो पहले देखते हैं कि यह fungal infection क्या होती है, fungal infection का मतलब disease caused by a fungus, fungus से होने वाली बीमारीओं को fungal infection कहा जाता है, क्या होता है कि जब कोई भी fungus हमारी बाडी को infect करती है, तो हमारे बाडी में कुछ changes आती है, जैसे eaching, red rashes, देखने को मिल सकते हैं, यह सब common symptoms है, fungal infection के, यह fungus जो है, वो हमारे बाडी में कैसे आते हैं, देखिए, fungus के जो sports होते हैं, वो क्या होते हैं, क्या होते हैं, हमारे बाडी के, हमारे inhalation के त्रू हमारे बाडी में जाते हैं, आहां, हमारे बाडी के अंदर जाते हैं और हमारे बाडी को इंफ्रक्ट करते हैं, नहीं तो कहीं भी जदी हमारे बाडी पार्ट्स पर कहीं भी marks टो गया है और वह तो सपीम अमर्द को छळी देखते हैं कि बिमारी मिल्ग मकाइ का जा रहा है तो बिमारी मिल्ग मिल्ग मह dishonुकर्पेचल कि कि रहा है यह जइज होता है तिन दिनों के लिए छोड़ दिया जाएं तो आप उस पर एजली एक लेयर देख सकते हैं एक लेयर फॉर्म हो जाती है और इसी लेयर को मूल्ड कहा जाता है देखे ब्लैक फंगस में क्या हो रहा है इसके स्विंटम्स क्या है कि लोगों के आंख के डौसनिया जो है उनके व सिर में दर्द, पेशियल पेन, नाजल कोगनिशन नाक भारी लगना नाक जाम लगना और जैसा कि हम सभी जानते हैं ब्लैक फंगस जब आया तो लोगों में यह बहुत आम हो गई कि उनकी आंख की रौसनिया जा रही है क्या होता है कि वीजन जो है लोगों का कमजोर हो जा जो वह 50% है मतलब यदि किसी भी परसन को इस ब्लैक फंगस ने इंफेक्ट किया है तो उसके 50% चांसे है कि उसकी देथ हो जकती है अब इस ब्लैक फंगस क्यों कहा जा रहा है देखे क्या होता है कि जब यह फंगस हमारे बॉड़ी को इंफेक्ट करती है तो हमारी ब्लड और लाइफ टीसूस जो है वह मर जाते हैं जिसके वज़ासे उनके कलर में चेंजेश आती है व्याफ ब्लैक में कंडleo हो जाते हैं इस लिए इस ब्लाइक इस फंगस को ब्लैक फंगस नाम दिया गया क्या हो रहा है कि यह fungus जो है बहुत ही तेजी से फैल रहा है यह तीन दिनों के अंदर ही हमारे eyes को jaw bones को infect कर दे रही है और इसे brain तक फैनले से रोकने के लिए क्या किया जा रहा है कि doctors जो है वह infected eyes इसे jaw bones को है निकाल दे रहे हैं surgery के तुरू और एक antifungal injection एंफो थेरीशियन भी दिया जा रहा है इस ब्लैक फंगस को फैनले से रोकने के लिए government ने इस ब्लैक फंगस को एपीडेमिक घोसित कर दिया है बात करें हम white fungus की तो white fungus जो है वह चार गुना ज्यादा खतरनाक है black fungus से comparison क्यों क्यों कि देखिए white fungus जो है वह हमारे lungs को effect तो कर ही रहा है साथी साथ kidney, brain, private parts, nails, skin, stomach इन सभी चीजों को effect कर रही है बात कर जहां तक की बात था black fungus का black fungus से क्या हो रहा था कि हमारे आखों की जो है वह रोस्तियां ही जा रही थी बट यह white fungus जो है तो लगवग हमारे इसके symptoms देखें तो इसके symptoms जो है वह COVID-19 के symptoms जैसे ही है जैसे cough, fever, diarrhea, dark spots on lungs, reduce oxygen liver जैसे COVID की symptoms होते हैं वैसा ही symptoms white fungus का भी है फ़र्क इतना है कि यह जो white fungus है वह लोगों को confuse कर दे रहा है अब confuse कैसे कर रहा है लोग में COVID के symptoms दिख रहे हैं बट उनकी COVID की report जो है वह निगेटिव रही है अब डॉक्टर्स ने देखा कि आसा क्यों भाय आसा क्यों हो रहा है तो देखिए जो infection था उसे HRCT जैसे chest scan हो गया CT scan और X-ray द्वारा पता लगाया गया कि एक नया fungus आया है white fungus और इसी ने बाडी को इंफेक्ट किया है जिसकी वजह से हम इस symptoms COVID के दिख रहे हैं बट ह हमारे result जो है रिपोर्ट जो है वह निगेटिव आ रही है इस white fungus से बचने के लिए लोगों को anti-fungal medication दिया जा रहा है सवाल यह उठता है कि क्या यह coronavirus ही है जो अपने साथ इन फंगल infection को लेकर आया है जी नहीं ऐसा नहीं है यह fungus जो है वह पहले से हमारे environment में मौजूद र हो गया है अब यह active और powerful कैसे हो गया है देखे क्या था यह जो फंगस है वह हमारे environment में पहले से ही रहते जैसे पानी पर मिट्टी पर बालू पर आप कहीं भी इन फंगस को देख सकते क्या था कि हमारी immunity जो थी वह strong थी स्ट्रांग immune system होने के बाद क्या होता था कि यह जो फंगस है उसका हमारे body पर कोई effect नहीं परता था कोई प्रभाम नहीं परता था कोबिड-19 के आने के बाद क्या हुआ कि हमारी immunity system जो है immune system जो है वह weak हो गया जिसकी वज़र से यह fungus जो है powerful हो गया और easily हमारे body को infect कर दे वह देखने को मिल रहे हैं बढ़ गया है कैसे लोगों को खतरा है इस फंगल इंफेक्शन से तो देखिए वैसे लोग जीने कोविड हो गया कोविड के पेसेंस वैसे लोग जीने इस्टेरोइड दिये जा रहे है ऑक्सिजन सपोर्ट प्रवाइड किया जा रहा है जिनकी immunity जो है वह कम जो रहें लोग इम्यून सिस्टम है जिनका तो वैसे लोगों को अधिक चांसे हैं कि यह फंगल इंफेक्शन हो सकते हैं white fungus तो है white fungus तो डा होती ज्यादा प्रॉब्लम के को फेस करना पर सकता है तो यह था black fungus और white fungus से related कुछ information आपसे यही रिक्वेस्ट है कि जितना हो सके safety protocols का भी को follow करे और अपना ध्यान रगे हमारा अब तक का साथ देने के लिए धन्यवाद